पहले तो मैं तरी गई कि इतना बड़ा पार्सल ना मैंने ओर्डर किया ना किसी बच्चों ने भी जुआया है मुझे फिर एकदम से ध्यान आया जब उन्होंने कहा ये ब्लू डार्ट से आया है आपका पार्सल तो पहले तो मैंने कोरियर वाले से मजाग किया कहीं ये बॉम जिसने मुझे कॉल किया कि आपका कुछ पार्सल आने वाला है तो मेरा डरना तो बनता था कि ये क्या चीज़ है पीना ओर्डर किये घर पे पहुंच कि फिर एकदम से मुझे ध्यान आया ये शायद मेरी बेटी की एलबम हो सकती है अंगेजमेंट की देख लो अब शादी क पहले की एलबम मुझे रसीब हुई है शादी के एक महिने पहले तो पूरा साल लगाए इस एलबम को बनाते बनाते फोटोग्राफर को जिनोंने शूट किया था मैं तो डर ही गई थी मुझे लगा ना मैंने कुछ ओडर किया है और बच्चों ने कुछ बिजवाया है ऐसे कैसी कोई पारसल आ गया विना ओर्डर किये तो मैंने रसीब तो कर लिया और देखा आके इसके अंदर बेटी के अंगीजमेंट की एलबम थी जो पूरी एक साल के बाद हमें रसीब हुई वो भी आदी अधूरी जो उनोंने जो उनसे बात हुई थी ना फोटोग्राफर से एक एलबम और एक फोटो फ्रेम तो इसमें फोटो फ्रेम नहीं मिला है मुझे और पेमेंट हम लोग पूरी के पूरी अंगेजमेंट वाले ही दिन कर दे थी उनको और एलबम आने में लगा पूरा एक साल तो देख लो ऐसे भी होते हैं लोग पर जो भी है चलो ठिक ठाक बनाई है एलबम तो ठिक ठाक बनाई है पर जो होता है ना अपना एक प्रॉमिस जो हम लोग मुझे किसी को बोलते हैं यह ताइम इतना पीरियड है आपका इस ताइम पीरियड में आपका काम हो जाएगा पर वैसा कुछ भी नहीं था पूरा एक साल लगा है हमें एलबम र एक एलबम रसीव हुआ है तो यह देख लो अब पैंड्राइव और फोटो फ्रेम वह पता नहीं कितने साल के बाद हमें रसीव हो जाएगा कुछ नहीं कह सकते हैं उस चीज का यह है मेरी बेटी की अंगेजमेंट की एलबम तो यह सब यह देख लो यह पूरी हमारी फैमल देखा है तो आप सब भी मेरी फैमली है इसलिए मैं आप सब को दिखा रहे हूं यह देख लो यह है मेरे जमाई राजा जमाई राजा इनको तो आप पैचानती हूँ यह कौन है और यह है मेरा बेटा यह अंगेजमेंट रिंग दोनों की यह है मैं मेरे हस्मेल और मेरा बेटा यह दामाद बस इतना ही दिखाऊंगी आप लोगों को अभी मेरे बच्चों ने भी नहीं देखा है आप सब फेस्बुक पैमिली को मैंने पहले ही दिखा दिया तो ठीक है आप दोला को देखा है आप लोगों को शोगों का प्रम बस्तों को आप लोगों का लोगों कि दोंगर छोगों को रड़ाएं दुखा है